जहाँ बीजेपी की गर्मेंट नहीं है, वहाँ पे पुलिस का रुख इतना खराब नहीं है, जितना भाजपा शासित प्रदेशों में है। पुलिस नहीं हुआ, लेकिन हमारे उपर धाराएं डाली है, पुलिस ने जो भी, तो उसके लिए हम लीगल कारवाई कर रहे हैं। तो अगर ये हिंदोस्तान सब को एक समानता का अधिकार देता है, उसमें अमिद्शा भी जी भी आते हैं। तो ये दो तरहे के रुख अपनाना कोई अच्छी बात नहीं है, तेकि ये सरकार, दमनकारी सरकार है, इस सरकार का में मकसद क्या है वो सब समझ रहे हैं। इन्हों ने कानून को ताक पर रख दिया है, समिधान को ताक पर रख दिया है, सिर्फ ताना शाही चल रही है, और ये जो उबाल है वो उस ताना शाही के खिलाफ है। जिस तरीके से यहाँ पर प्रदेशन हो रहा है, कई राज्यों में भी हो रहा है, और जैसे कि यहाँ पर देखा जाए, तो मीडिया पर बात चल रही है, कि इसको रोकने के लिए बहुत सारे प्रयास किये गए और बहुत सारी ऐसी प्रॉबलम्स भी क्रियेट किये इस पर क जाए गए देखे और जगों की, मतलब हिंदुस्तान में हर उस जगा जहाँ बीजेपी की गर्मेंट नहीं है, वहाँ पर पुलिस का रुख इतना खराब नहीं है, जितना भाजपा शासित प्रदेशों में हैं, और यूपी पुलिस तो उसकी महारती है, ब्रुटलिटी कर यह सब अपने घरों से खुद निकल के आते हैं, अपने पैसे खर्च करते हैं, समझाने की कोशिश हो रही है कि यार पार की लड़ाई नहीं है, यह जंग का मैदान नहीं है, हम कुछ कॉंस्टिटुशनल वे में भी आगे मुहिम को ले जाएंगे, यहां से कैसे क्या किया जा सकता है, इस पर मुस्तकिल नजर रखी हुई है, लोगों से बात चीच चल रही है, यह ना मैंने शुरू किया था, और ना मैं खतम करने की हैसित में हूँ इसके, जी मुझे पिछले दिनों ABVP का कोई बंदा था, कोई सचिन नाम था, उसने जो है मुझसे फेस्बुक बहुत धमकी भरे अलफाज इस्तमाल किये थे, जब मैंने JNU जिन्दाबाद का नारा दिया था, तो उसने JNU मुर्दाबाद लिखा, और उसके बाद मैंने कहा कि, बेटर यू गो आउट ओफ माई फ्रेंडलिस, तो उसने बोला कि ठीक है, मैं आता हूँ, FI टावर आव लेकिन लोग किसी बे किसम का नुकसान पहुचा सकते हैं, जिस तरीके से प्रोटेक्स चल रहा है, मीडिया में ACB अफ़ाय फेलाई जा रही है, कि ये केवल मुसलिम हैं प्रोटेस्ट करी है, कितना सही या कितना गलत है, आप देख लीजे, एक मिन मैं बुलाना चाहती हूँ, आप इसा, ये मेरी मुसलिम बहन आपको देखती है, य ये मुसल्मानों का प्रोटेस्ट है बिल्कुल भी नहीं, ये शुभांगी है, तो आपको अगर ये लग रहा हो, ये सरोजनी है, आपके सामने आ रहे हैं ये लोग, रामदत्रिपाठी सर खड़े वे हैं, आप रामदत्रिपाठी सर पे भी कैमरा दीजे, ये सब वो हैं, ये नौन मुसलिम लोग हैं, लेकिन ये वो लोग हैं, जो हिंदुस्तान के सम्विधान से प्यार करते हैं, अपने मुल्क से प्यार करते हैं, यहां की हिंदुस्तानियत से प्यार करते हैं, ये वो लोग हैं, जो हमारे साथ कंदा मिला कर खड़े हुए हैं, कि हम हिंदुस् में इतनी सारी महिलाएं बैटी है पूरे देश में आंदोलन चल रहा है मैं कैसे खतम करा दू मैं कैसे सरकार ने तो सरकार ने तो भी ये भी क्लियर कर दिया है कि अभी हम इस कानूं से एक इंज भी पीछे नियाटेंगे इसे पर क्या करें देगे सरकार से उपर भी कोई कि ये उबाल किसी क्रांती किसी और रूप में ना हो जाए